दोस्तों Paytm के IPO में एक भी रुपे इन्वेस्ट मत करो, क्यूँकि अभी तक के रिपोर्ट्स के अनुसार लिस्टिंग गेन मिलने के चांसेज बहुत कम है। इहां तक की IPO लिस्ट होने के बाद आपको लॉस भी हो सकते हैं, ऐसा में क्यूँ कह रहा हूँ। इसलिए क्यूँकि आप जब ही कोई भी IPO में इन्वेस्ट करते हैं आपको डे 2 तक वेट करनी चाहिए। और सब्सक्रिप्शन रेट देखना चाहिए, दोस्तों Paytm के IPO में अभी तक सिर्फ 67% सब्सक्रिप्शन हुए है। ओवर सब्सक्रिप्शन के कोई चांसेज नहीं लग रहा है। और आपको तो पता ही होगा जितने ज्यादा ओवर सब्सक्रिप्शन होते हैं, उतने ज्यादा चांसेज हैं लिस्टिंग गेन मिलने की। वेल, I will suggest you not to invest in this IPO. आपकी मर्जी, ये आपके पैसे है, आप चाहो तो कहीं पर भी इन्वेस्ट कर सकते हो. मेरा सजेशन ये है, इस IPO के अंदर इन्वेस्ट ना करना ही बेटर होगा. और आप अगर फिर भी इस कंपनी के शेयर्स खरीदना चाते हो तो कंपनी लिस्ट होने के बात खरीदो. दोस्तों अभी दो IPO लाइव है, आप अगर इस IPO के लिस्टिंग गेन के चांसेज जानना चाते हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मेरे नेक्स्ट वीडियो के अंदर इस टॉपिक को कवर करने वाला हूँ.